गाइज यहापे आप देख सकते हो, यह जो गार्डन है, मैंने आपको शाम का नजारह दिखा है था, अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, इवनिंग का, जो कि काफी खुब सुरत, यहापे हमें यह गार्डन दिख रहा है, देख सकते हैं, यहापे लिका है, टाइगर काफी खुपसरत flyover से और कोशिश करूँगा मैं आपको ये नीचे जाके नजदिक से दिखा हूँ तो चलो चलते वहाँ से इस वाले flyover से नीचे की तरफ अभी हम लोटे मिहान से और पहुचेंगे यहाँ पे और ये वाला रास्ता जाता है सीधा city की तरफ देख सकते हैं आप यहाँ पे इस एंगल से तो और भी प्यारा दुरुश्य यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल रहा है और काफी ब्यूटिफूल नज़ा रहा है ये मिहान flyover से चोकि यह highway जाता है सीधा नाकपूर city की तरफ काफी ब्यूटिफूल व्यूट शाम का देख सकते हैं आपको ये व्यूटिफूल व्यूटिफूल व्यूट शाम का कभी किसमे दिखा नहीं होगा तो एंज़ोई कीजए गाई नाकपूर city को तो गई देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आपको इस flyover से दिखा था इह जो मियान वर मियान में जाने वाला यह फ्लाइव ओर है, इसके स्टार्टिंग बाइडन, तो देख सकते हैं आप यहसे, यह य्विवनिंग का न जारा है इस लाडन का काफी खुर सुरत यह आप हमें देखने के लिए मिल रहा है देख सकते हो आप चलो मैं आपको थोड़ा नजदिक से भी दिखानी कुछ करता हो देख सकते हो काफी ब्यूटिफूल हमें यहाँ पर यह देखने के लिए मिल रहा है काफी ग्रीन और डेकरेटिव इसे बना गया है यहाँ देख सकते हो आप पर औरेंज का बहुत बड़ा सिंबॉल चोकि वेलकम करता है औरेंज सीटी की तरफ वेलकम इन औरेंज सीटी नाकपूर चलो देख सकते हो यहाँ पर उनिंग का नजा रहा चोकि आपको फ्लाइवोर से उनिंग का नजा रहा आज तक किसी ने नहीं दिखाया होगा यह जो आप देख रहे हो यह गार्डन यह जी टुटी के वक बना गया था और काफी व्यूटी पूल यह हमें यहाँ पर देखने के ने मिल रहा है देख सकते हो यह जो कि कमल का जो साइन है कमल का फूल उसके उपर रखा गया है और काफी व्यूटी पूल और निचे से आप यह रास्ता देख रहे हो यह जाता है सीधा सीटी के तरफ नाखपूर सीटी के तरफ और यह मिहान का फ्लाइवर जो कि जाता है सीधा नाखपूर सीटी के तरफ अगर आप मिहान से रीटन आते हो तो सीधा यहा से नाखपूर सीटी के तरफ पोच सकते ह जबी मैंने आपको इवनिंग का नजारा दिखा आया था इस फ्लाइवोर से जो की जाता है मियान की तरफ और यह रास्ता जा रहा है सिधा वर्दा सीटी की तरफ तो देख सकते हो एंजाइ कर सकते हो इस दुरुश्य को यह देख रहे हैं आप साइड वाला फ्लाइवोर यह सीधा उतरता है सीटी में जाने वाला हाइवे की तरफ तो चलो देखते हैं कोशिच करूँगा कि मैं आपको एक नजदिक से दिखा हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी हम पोच गए है इस गार्डन के नजदिक जोकि यहाँ पर लिगा है टाइगर कैपिटल और यहाँ पर देख सकते हो नाइट का काफी ब्यूटिफूल नज़ा रहा है चलो दिखाता हूँ मैं आपको पास से आप Examples प्लाइवर से भी आपको दिखाया है इस गार्डेंग का व्यू उपर से और अभी देख सकते हो ये नीचे से नजा रहा और भी मैं आपको पूरा दिखाने की कोशिच करूंगा आगी की तिरब और भी ब्यूटफूल लरीके से या पर इसको बनाया गया है देख सकते हो आफ यहाँ पर आप देख सकते हो जब G20 का सम्मेलन था तब इसे बनाया गया था और काफी अच्चे से इसे मेंटेन किया जा रहा है इस गार्डेंग को देख रहे हो काफी पेल पूदर यहाँ पर लगाया गया है और काफी ग्रीन री यहाँ पर मेंटेन की गई है देख सकते ह यह है नाकपूर, जो कि यहाँ से शुरुवात होते हैं नाकपूर सीटी की, और यह है वेलकम पॉइंट नाकपूर सीटी का, जो कि जाना जाता है टाइगर कैपिटल और और इन सीटी के नाम से, देख सकते हैं आप यहाँ पे, टाइगर कुछ पिच्चर्स, और यह इवनिं चलो दिखातो हो मैं आपको और आगे से यहाँ पर देख सकते हो यह है टाइगर कैपिटल नाकपूर सीटी जो की वेलकम करता है यह पॉइंट नाकपूर में आने वाले लोगों का और काफी ब्यूटिफुल गार्डन यहाँ पर मेंटेन किया गया है देख सकते हो चलो दिखातो हो मैं आपको यह देख सकते हैं आप यहाँ पर हीरेन भी है और यह बिलकुर प्रतिबंदित शेत्र है जो कि आप यहाँ पर अंदर नहीं जासकते क्योंकि क्या होता है कुछ लोग अंदर जाके फिर वो neat and cleanliness maintain नहीं रखते हैं तो इसलिए यह restricted area है आप यहाँ पर कोशिश कर रहे है कि इस area को इस point को है clean और neat बनाए रखे जो कि काफी beautiful नजारा और काफी beautiful spot यह देखने के लिए मिल रहा है और काफी लोग यहाँ पर विजिट करने के लिए भी आता है शाम को चलो दिखाता हो आगे से जो कि वहाँ पर लिखा है वेलकम इन ओरन सुटी नापपूर तो यहाँ पर देख सकते हो गाईज यहाँ पर लिखा है वेलकम टू ओरन सुटी नापपूर और यह है इसका आसपास का पूरा व्यू देख सकते हो जो कि इसे निर्मान किया जाता है G20 के वक्त और कापी अच्चा इसे मेंटेन किया जा रहा है और मैंने आपको इस फ्लाइवोर से भी दिखाया था तो देख सकते हैं यह रास्ता जाता है सीटी की दरफ जो कि यह फॉइंट है दोगों को वेलकम करता है सीटी में आने वाले लोगों को वेलकम इन औरेन सीटी नाकपूर और यह है वेलकमिंग पॉइंट आप नाकपूर सीटी जो कि मर जाना जाता है टाइगर कापटिल के नाम से और यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ टाइगर की प्रतिमाय भी है आप एर रखी गई है तो काफी ब्यूटिफुल फॉइंट ये तो चलो इस वाले पॉइंट को भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ तो देख सकते हो यहाँ पर काफी ब्यूटिफूल और काफी ग्रीन यह बना गया यह वालफाइंट और यह है और इंसीटी नाकपूर नाकपूर का एंट्री पॉइंट जो कि यहाँ शुरुवा तो ते नाकपूर सिटी की मिहान में जाने वाले फ्लाइ ओर की और अपुजिट रास्ता यह जाता है वर्दा की तरफ और यह वाला रास्ता जाता है नाकपूर सिटी की तरफ और यह है वेलकम पॉइंट नाकपू जो की जाना जाता है और इन सिटी के नाम से और ये प्यारा सा गार्डन जो की कापी अच्छी बात है नाकपूर वास्यों के लिए क्योंकि एक सिटी को ग्रीन और क्लीन मेंटेन करके रखना और और एक अच्छी बात है कि यहाँ पे बहुत सारे पेड़ों का निर्मान हो तो ये वाला रास्ता आप देख रहे हो ये जाता है सिदा नाकूर सीटी के तो एंजोई कीज़े गाईज नाकूर सीटी को और क्लीन और ग्रीन रखने की कोशिश कीज़े गाईज का भी लंबा समय हो गया था जो मैंने वीडियो नहीं डाली थी तो अभी I hope कि मैं लगातार वीडियो डालता रहूं और आप इसको enjoy लेते रहे और आपका entertainment होता रहे और कापी information आपको मिलती रहे तो guys इसलिए आप इस वीडियो को like कीजेगा, share कीजेगा और चैनल को जरूर subscribe कीजेगा Thank you guys for watching this video and welcome you back again in नाकपूर सीटी Thank you